प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Africa के तीन देशों की अपनी यात्रा के दूसरे चरण में मंगलवार को Uganda पहुंचे, जहां आज वह वहां की संसद को संबोधित करेंगे। ऐसा करने वाले नरेंद्र मोदी भारत के पहले प्रधानमंत्री होंगे। साल उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद से किसी भारतीय प्रधानमंत्री की यह देश की पहली द्विपक्षीय यात्रा है। PM Modi जब वहां पहुंचे तो हवाई अड्डे पर उनका भव्य स्वागत किया गया। PM Modi ने मेजबान राष्ट्रपति युवेरी मुसेवेनी के साथ विभिन्न मुद्दों पर विचार विमर्श किया तथा द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत बनाने के उपायों पर चर्चा की। उन्होंने इस पूर्वी अफ्रीकी देश को ऊर्जा बुनियाद ढांचा, कृषि तथा डेयरी क्षेत्रों में करीब 20 करोड़ डॉलर के दो ऋणों की सुविधा देने की घोषणा की। प्रधानमंत्री मंडल स्तर की वार्ता के बाद दोनों पक्षों ने रक्षा सहयोग, आधिकारिक तथा राजनयिक पासपोर्ट धारकों के लिए वीजा से छूट, सांस्कृतिक आदान प्रदान, कार्यक्रम तथा सामग्री प्रशिक्षण प्रयोगशाला के क्षेत्रों में सहमति पत्रों पर दस्तखत किए। मोदी ने दोनों देशों के पारस्परिक संबंधों की सराहना करते हुए कहा कि ये समय की कसौटी पर खरे उतरे हैं। मोदी ने कहा कि भारत Uganda के साथ रक्षा क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने को तैयार है। मोदी ने ये भी कहा कि भारत और Uganda के सैन्य प्रशिक्षण के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाना चाहिए। उन्होंने Uganda के सैन्य बल एवं नागरिकों के उपयोग के लिए वाहन एवं एम्बुलेंस देने की घोषणा की। Uganda के राष्ट्रपति को भारत का पुराना मित्र बताते हुए उन्होंने कहा कि गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में 2007 में Uganda की पहली यात्रा उनके जहन में अब भी बनी हुई है। राष्ट्रपति मुसेवेनी ने मोदी की सराहना करते हुए कहा कि सार्वजनिक मामलों में उनके व्यापार प्रबंध रुख से भारत में काफी बदलाव आया।